Hello everyone, welcome to Jay Academy. एक बार फिर से स्वागत है आपका Jay Academy के इस शानदार प्लेटफॉर्म पे। और जितने भी मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हैं जो JHARKHAND से बिलोंग करते हैं उनके लिए एक अपडेट है कि क्या चीजें कैसे हो, क्योंकि एक बहुत बड़ा सवाल उनके दिमाग में आ रहा है कि सर हमारा एग्जाम है और अभी तक ADMIT CARD का कोई नामो निशान नहीं है। 18 को एग्जाम है और आज हमारी 15-16 हो रखी है, तो क्या हमारे ADMIT CARD कब आएंगे, क्या एग्जाम की डेट आगे बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, क्या होगा उसके बारे में कोई कंफ्यूजन बहुत सारे हैं और कंक्लूजन कुछ नहीं है हमारे पास। तो जब आप JHARKHAND की ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन नोटिस दिखेगा, यहाँ पे अभी तक कोई भी अपडेट नहीं निकल के नहीं आई है। अब क्या है उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आप सभी को पता है कि JHARKHAND के अंदर इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं वो मैं आपके सामने डिस्क्लोज करता हूं। आप सभी को पता है कि JHARKHAND एक क्लोज स्टेट है। JHARKHAND एक क्लोज स्टेट है, ध्यान रखिएगा। क्लोज स्टेट का मतलब क्या होता है कि यहां पे सिर्फ JHARKHAND के डोमिसाइल यानी कि JHARKHAND के मूल निवासी जो हैं, जो JHARKHAND के मूल निवासी हैं वही इसके लिए अप्लीकेबल है। JHARKHAND के मूल निवासी ही यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं BSc NURSING के लिए। तो ये बात यहाँ पे दे रखी है, देखिए स्थानीय निवासी की श्रेणी में आते हैं वही कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए न्यूनतम आयु के बारे में बात की रखी 31 दिसंबर 2023 तक, 31 दिसंबर यानी कि जब आपकी काउंसलिंग हो जाएगी तब कोई, अभी कोई 17 साल का नहीं हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। 31 दिसंबर तक अगर वो हो जाता है 17 साल का, तब भी आप इसका एग्जाम को दे सकते हो और अपने कॉलेज को अलॉट करवा सकते हो। फिर सेकंड चीज 10+2 के बारे में अगर मैं बात करूं तो 10+2 पास आउट होना चाहिए। आप सभी को पता है कि 10+2 पास आउट होना चाहिए। तो 10+2 45% एग्रीगेटेड मार्क्स विद इंग्लिश में आना चाहिए। पीसीबी उसका होना चाहिए यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना चाहिए, मैथ्स नहीं होना चाहिए बीएससी के लिए। किसके लिए? BSc NURSING के लिए। क्लियर है? अब अगर कोई रिकॉग्नाइजेशन बोर्ड है, एनआईओएस ओपन बोर्ड है, तो उससे भी 45% मार्क्स होना चाहिए उसका 10+2 के अंदर विद बायोलॉजी। अब अगर देखें यहाँ पे एक्स्ट्रा और क्या-क्या चीजें हैं तो आप देख पाओगे बेटा जी शैक्षणिक योग्यता के अंदर बीएससी पोस्ट बेसिक के बारे में, तो पोस्ट बेसिक के बारे में हालांकि अभी अपना कोई काम नहीं है यहाँ पे, अपने को सिर्फ बेसिक के बारे में बात ध्यान रखना है। आगे आप देखोगे कि हमारे फॉर्म कब स्टार्ट हुए कब क्लोज हुए, तो ये सारी डेट्स तो हमारे जा चुके हैं। इंपॉर्टेंट चीज है हमारे पास में एग्जाम कब है, उसका टाइमिंग क्या है। तो BSc NURSING जो बेसिक है इसका ध्यान रखिएगा, इसका ध्यान अपने को नहीं रखना क्योंकि ये पोस्ट बेसिक है, तो बच्चों कंफ्यूज मत होना, पोस्ट बेसिक हमारे BSc NURSING करने के बाद की चीज होती है। क्लियर? अब अगर मैं बात करूं यहां पे कि 18 तारीख को आपका एग्जाम है रविवार को, कब? 10 बजे से लेकर 12:30 तक, यानी कि आपका 2.5 घंटे का एग्जाम है। 2.5 घंटे का आपका एग्जाम है, कब? 10 से 12:30 तक, 18 तारीख को। लेकिन अभी भी ADMIT CARD नहीं आया, तो ADMIT CARD अभी तक तो नहीं आया, लेकिन हो सकता है पॉसिबली कि ADMIT CARD अभी आज शाम तक आपको मिल जाए।
सोलह शाम को आपको ADMIT CARD मिल जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है कि सोलह की शाम को या फिर उसका अभी शाम को आपको ADMIT CARD मिल जाएगा। तो सोलह तक आपके पास में ADMIT CARD जो है वो आ जाएगा, ठीक है। तो इसको लेके टेंशन में नहीं लेना है कि ADMIT CARD आएगा नहीं आएगा। अब क्या कारण है, देखो रांची, जमशेदपुर, धनबाद, दुमका और पलामू, ज्यादा डिस्टेंस नहीं है इनके बीच में। आप जो है छह सात घंटे में यहाँ पे पहुंच सकते हैं किसी भी स्पेस से, किसी भी जगह से। तो it means यहाँ पे ADMIT CARD आपका सोलह तारीख को है वो रिलीज कर दिया जाएगा। इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। और पोस्ट बेसिक है उसका सेंटर रांची में, मतलब ओनली पोस्ट बेसिक का सेंटर ही रांची में है। क्लियर? आवेदन शुल्क आप लोग कर चुके हैं, ये सारी बातें तो हमारी हो चुकी है। मेनली मुझे ADMIT CARD को लेकर बच्चों को थोड़ा क्लैरिटी देना था कि बच्चे बहुत कंफ्यूज थे सर ADMIT CARD कब आएगा। तो ADMIT CARD की जो डेट है आपकी सोलह तारीख है, डेफिनेटली आपका ADMIT CARD आ जाएगा सोलह को। तो सोलह को शाम तक आप ये मान के चलिए कि आपका ADMIT CARD सोलह जून को शाम तक, इवनिंग तक आ जाएगा। या तो आज शाम में रिलीज हो जाएगा, नहीं तो कल शाम तक आपका ADMIT CARD डेफिनेटली आ जाएगा। तो रिलैक्स रहिए, ADMIT CARD डेफिनेटली आ जाएगा और आपका एग्जाम जो है वो तय समय पर तय तारीख को आपका हो जाएगा। बस अपनी प्रिपरेशन को जबरदस्त बूस्ट पे रखना है, अपनी प्रिपरेशन को लगातार करते रहना है। कैसे करेंगे प्रिपरेशन? अब आपके पास में लास्ट समय है। लास्ट समय पे क्या हम सब कुछ पढ़ सकते हैं? बिल्कुल नहीं पढ़ सकते। तो करें क्या सर हम? तो लास्ट समय पे आप जितना हो सके अपने खुद के बनाए हुए नोट्स को रिवाइज करो। अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की क्लासें कर रखी है तो बहुत बढ़िया बात है, उनकी पीडीएफ्स को बार बार देखो। पीडीएफ कहाँ मिलती है आपको पता है कि हर एक चीज की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाती है, सारे नोट्स आपको वहां मिल जाते हैं, आप उन पीडीएफ को देखो। अगर आप चैनल पे पहली बार आए, आपने क्लासें नहीं देखी है, तब भी मैं आपको सलाह दूंगा कि एक बार जाके आप मेरी स्पेशल क्लासेस को देखिए, और क्लासेस को देखना नहीं है, उनकी पीडीएफ जाके देखिए, क्योंकि हर एक स्टडी मटेरियल की पीडीएफ आपको मिल जाती है। तो उसमें टाइम कम लगेगा और ज्यादा से कम टाइम में आप चीजें, ज्यादा से ज्यादा चीजों को कर पाओगे। इसलिए मैंने बच्चों को पीडीएफ दी है। तो पीडीएफ में आपको क्या होगा, ये बेनिफिट रहेगा कि कम टाइम में आप मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाओगे, कम टाइम में आप ज्यादा से ज्यादा चीजों को पढ़ पाओगे। अभी भी आपके पास में तीन दिन का वक्त बचता है और तीन दिन के वक्त में आप अच्छा खासा स्कोर अगर आप करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए पीडीएफ जो है बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, क्योंकि कम टाइम में मैक्सिमम चीजें हम रिवाइज कर सकते हैं। अगर आप दिन में दस घंटे भी पीडीएफ पढ़ते हो तो आप सोचो कि अगर हम अपनी स्पीड के हिसाब से देखें तो हम पांच मिनट में अगर एक पेज पढ़ते हैं तो सिक्सटी पेज यानी वन आवर के अंदर हम बारह पेजेस पढ़ लेते हैं। बारह पेजेस हमारे पास में अगर बारह करने हैं तो बारह घंटे अगर हम कर रहे हैं तो वन फोर्टी फोर पेजेस पढ़ते हैं हम। वन फोर्टी फोर पेजेस के अंदर बहुत सारे चैप्टर्स हो जाते हैं बच्चों, बहुत सारे चैप्टर्स। तो अभी आपके पास में तीन दिन बचे हैं और क्या पता आपका लक अच्छा हुआ और उन्हीं में से क्वेश्चन आके गिरे, उन्हीं चैप्टर से आके क्वेश्चन गिरे तो। तो अभी हिम्मत नहीं हारनी अपने को। ऐसा नहीं कि हमारी तैयारी बिल्कुल भी नहीं है, तैयारी है, बट हमें उसको एक पुश देने की जरूरत है, उसको एक चमक देने की जरूरत है। उसके लिए मैंने आपको बोला है कि आप पीडीएफ जाकर रीड आउट करो चैनल पे, आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की महामैराथन की, महायुद्ध की, स्पेशल क्लास की, और जहां जहां मैंने स्पेशल क्लास डाला है किसी एग्जाम से पहले, जैसे एम्स से पहले की स्पेशल क्लास है, आपका महाराष्ट्र से पहले की स्पेशल क्लास है, क्योंकि उसमें मैंने थियरी के कुछ पॉइंट रखे हैं, बाकी सब में तो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, क्वेश्चंस में कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे, लेकिन वो जो स्पेशल क्लास लिए उसको देखना सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप देखोगे कि उन क्लासेस से महाराष्ट्र के अंदर 62 प्लस क्वेश्चंस आए हैं। दिल्ली आपका एम्स का BSc NURSING का जो एग्जाम हुआ उसमें 46 प्लस क्वेश्चंस आ रहे हैं। यूपी का जो एग्जाम हुआ उसके अंदर 27 प्लस क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो जब यूट्यूब पे अगर मुझे आए हुए 25 से 30 दिन हो रहे हैं, उन 25 से 30 दिन में अगर हमारा ये रेशियो निकल के आ रहा है, ठीक है, तो बहुत जबरदस्त रिस्पॉन्स है और कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में और बेहतरीन चीजें निकल गई। क्यों? क्योंकि रोज क्लासें हो रही हैं और रोज क्लासें हो रही है, इसका मतलब डेली क्लासेस के अंदर अगर आपका दो दो क्वेश्चन भी बढ़ते हैं, एक एक क्वेश्चन भी बढ़ते हैं, तो आप सोचो कि आप, आपका एम्स का एग्जाम हो चुका, उसके बाद भी अपने को अच्छा खासा टाइम मिल रहा है, तो अ-, छह क्वेश्चन का टाइम मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि एम्स का एग्जाम होने के बाद में 6 दिन रहे आपके पास में आपका JHARKHAND का एग्जाम, यानी 6 क्वेश्चन भी अगर आपके एग्जाम में गिरते हैं तो अपने को और क्या चाहिए बेटा जी, एक एक क्वेश्चन से हम घड़ा भर सकते हैं अपनी तैयारी का, बस आपको वही चीजें करनी है। तो इन चीजों को करिए, क्योंकि आपको रिजल्ट मैं दिखा रहा हूं कि 25 दिन हुए मुझे यूट्यूब पे आए हुए और 25 दिन के अंदर ये अल्टीमेट रिस्पॉन्स निकल के आया है, तो हम झंडा गाड़ सकते हैं, बट इतना है कि हमको एफर्ट करने पड़ेंगे, हमको हमारी तैयारी करनी पड़ेगी। तो ADMIT CARD को लेकर टेंशन मत लीजिए, ADMIT CARD या तो हो सकता है आज शाम को आ जाए या फिर 16 तारीख की शाम तक आपका ADMIT CARD आपको मिल जाएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए, तो अपने एग्जाम्स के लिए very very best of the luck. आपको तैयारी कैसे करनी है मैंने आपको बताया है, बाकी बस आराम से रिलैक्स रहिए, अपनी तैयारी पे फोकस कीजिए, सारी टेंशन को हटा के अपने एग्जाम पे फोकस करिए। चलिए बच्चों, मिलते हैं न्यू अपडेट के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।
इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। साथ ही साथ अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। And BSc nursing and medical science related कोई भी न्यू इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड साथ ही साथ यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।